बिहार कोव्मेंट ने विहार फ्री लाप्टॉप योजना 2022 का जो रजिस्ट्रेशन है वो मार्च से स्टार्ट किया था इससे बिहार के स्टूडेंट्स को यहाँ पे लाप्टॉप मिल सकता है अगर आप एलिजबल हो तो और यह जो एप्लिकेशन है यह जो करते हैं तो उसके लिए इस बिहार फ्री लाप्टॉप योजना 2022 के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं कैसे अप्लाई करना है कंप्लीट प्रॉसस हम आपके इसी वीडियो में बताएंगे तो वीडियो को कंट्यूनी रखेगा अगर फर्स टाम इस चाहां पर आना तो सब अप्लाई कर सकते हैं और या फिर आप 12th या 10th भीहार बोर्ट से कर रहे हैं तो आप इलिजबल हो में पर यहां पर यह है कि बिहार के स्टूडेंट को यहां पर फ्री लाप्टॉप डिस्टिप्यूट किया जाए जो लोग भी अपनी एजुकेशन कंट्यूनीव करना चा design code by कुशल यूवब प्रोग्राम ये yen कम्पूटर ट्रेनिंग पर्यक्राम थो अगर आप के वाइप के अंडरुप आर्ट्रेनिंग ले रहे हैं या ले चुके हैं तो आप अब कॉण कॉंसे डोक्यमेंट से हैं ऑप्लाई करने के लिए चलि वह भी ले थेख लेते हैं तो 12 की मार्कशीट के वाइपी सर्टिफिकेट एक्सेक्टरा तो यह इंपोर्टन डॉक्यमेंट से अप्लाई करने के लिए अब अप्लाई कैसे करेंगे उसके लिए सबसे पहले हम इसके ओफिशियल साइट पे चलेंगे तो यहां से आप अप्लाई कर सकते हैं जिसका लिंक की प्रोड कर दिया गया है सबसे पहले यहां पे अपना फिर्स नेम लिखेंगे मिडल नेम को सबस्पोज पूजा सिंह को Shaputus फिर्स नेम में को अलर नेम चौड़ेंगे लास्टनेम में सिंह डाल देंगे त्क है उसके बात यहांपर इमेल आईडिओ अप्लिकेंट आपका जो भी email current email ID है वो आप यहां पे डालोगे आधार number, mobile number डालना है, active जो की होना चाहिए, क्योंकि उस पर आपका OTP जाएगा, यहां पर no ही रहने दीजेगा, and then आपका जो भी mobile number है, उस पर OTP गया होगा, यहां पर OTP एंटर करने के बाद, यहां पर next आगे देखेंगे, So, desired scheme को select करने के बाद submit कर दिया है, तो इस तरीके का कुछ page open हुआ है, यहां पर दिया गया है कि आपका जो user ID और password है, वो आपके email ID या mobile number पर send कर दिया गया है, तो वो आपको वहां पर मिल जाएगा, अब हम यहां पर home page पर जाएंगे, and जैसे कि यह home page है, यहां पर आपको login करना पड़ेगा, जो भी आपका username, password है, और यहां पर capture करके login कर सकते हैं, login करने के बाद यहां पर आपको आपका जो password है, उसे change करना होगा, नया password यहां पर एंटर करोगे, उसके बाद submit कर दोगे, submit करने के बाद यहां पर आप देख सकते हैं, आपको फिर से login करना होगा, home page पर जाओगा, यहां पर click here, पर click करने के बाद, आपका यह home page आजाएगा, और यहां पर आपको फिर से login करना है, जो नया password आपने generate किया है, उस password को यहां पर enter करना है, और यहां पर login करने के बाद आपका ये main form आ जाता है तो यहां पे आपको complete information देना होगा जिसमें आपको personal information इसके बाद यहां पे आपको permanent address residential address इसके बाद आप save as draft कर दोगे हो और अगर सारी सीज़ा सही होगी तो preview करने के बाद आप submit कर सकते हैं इस तरीके से final आपका registration हो जाएगा अगर आपने कोशल यूव प्रोगाम नहीं किया है तो इसके अंडर आपको ये training करनी होगी उसके बाद आपको यहां पे free laptop दिया जायागा from बिहार government तो अगर कोई doubt है आपको इस बिहार government free laptop scheme से related या free laptop योजनौ से related आप हमें comment कर सकते हैं और वीडियो को जादा से जादा शेयर कर दीजेगा क्योंकि last day मैंने आपको बता दिया उससे पहले आपको apply कर लेना है और बाकि जो students eligible है वह भी time पे इस scheme के लिए apply कर पाए तो आज के लिए बस इतना है मिलते है नेक्स्ट वीडियो में thank you so much and take care